असलाम अलेकुम दोस्तों, आज मुझे एसास हुआ कि जो मैं सबसे कहती हूँ कि मुझे 2-3 मिनट की वीडियो भेज दीजिए मेरे ममान के बारे में कुछ कहकर, तो आज मुझे एसास हुआ कि यह तो वाक़ी मुश्किल काम है किसी के बारे में राय देना, तो जैसे कि आज म कुझ में दूंट्टर पो कितने आहम हैं जोए मसीर है और छिफ प्रफ्रसर ऑफ नहीं है वालकर प्रफसर ऑफ फोटॉट्र्वाफी है ज्सब्स तो मैं उन्हेती हूँ श्क्रामरोच अजधादस पुपियों अंगे कोलइश मंजाब finance세요 graduate किया है उन्होंने लेकिन वो इतने कमाल के फोटरग्राफर होंगी इस जिसका मुझे नहीं मालूम था और इस बात का इत्राग मुझे हुआ 2018 में मुझे याँ 2018 अचार निमेंबर मैंने ऐसे ही Facebook खोला तो एक तस्वीर में सामने आई कि एक बुजर्ग है जो स्टेशन पर बैठे हैं और अपने मुबाइल फोन पर वो कार्ट्स देख रहे हैं और उस तोरान मुबाइल फोन भी देख रहे हैं यह मेरी observation थे और उस तस्वीर के साथ ही मुझे इतना कुछ याद आ गया कि मैं आपको क्या पता हूँ तस्वीर नहीं थी वो यू लग रहा था जैसे वो कहानी कह रही थी मुझे याद है मुझे याद है कि अमी जी से हम अमीचु के लंडन में रहती थी तो हम मैं बाहर उती थी तो बाकि सारे बच्चे उनके पास होते थे और मेरी चूटी मेरी जो वहन दिलशाद असीवे वो लाहूर उती थी तो हम दोनें के बहुत एक जित थी अमी के साथ भी और दुसरे ज जो हम सब हम दोनों का खुशी का कोई ठीकाना नहीं था फिर मुझे याद है कि आफ़ताप की अमी के पास जो मुबाल आया तो हम उनसे रोजाना बात करते थे शाम के वक्त और वो कभी वीडियो कॉल करते थे तो वीडियो से हम उनकी नुरानी शकल देखा करते थे उनकी दुआएं जो है वो उनसे लिया करते थे तो वो जो है वो उनकी कुछ बाते रिकॉर्ड भी है तो यह सारा कुछ सेल फॉन से मुम्किन हुआ फिर मुझे याद है कि 2016 में अबची बिमार हो गए तो अबची जब बिमार हुए तो हमने अबची सिए कहा कि अबची प्लीज दिन रात का फर्क है तो उन्होंने कहा कि ठीक है अबची ने हमारी इस्टार पे जो है वो फॉन ले लिया 2016 और 2016 से 2019 तक जो कि अबची की इस जहां से गए तो वो हमारे लिए फॉन जो था वो एक आस्रा था हमारी जान था और बस यह होता था कि जैसे सब कुछ है फिर उसके बाद 2017 में मेरा बेटा मनी शादी होके करके जो फ्रांस किया अपी वाइफ के साथ जॉब के सलसले में तो एक ही आस्रा था कि वीडियो कॉल करता था और जो वो जा रहा था तो अफकोर्स मैं रो रही थी एरपोर्ट पे तो मुझे तसलीदे के कहता है कि जिस त जाने इस सेलफ़ों से मेरे और कितने और रिष्टे जुड़े हैं और कितने और दोस्तियां से जुड़ी हैं कितनी यादें उनके साथ जुड़ी हुई हैं दोस्तों इस याद के हवाले से जब मैंने वो तस्वीर चार रिवंबर 2018 को डॉक्टर आमिर शहजाद की खेंशी भी वो तस्वीर देखी तो अब देखे मुझे कितना कुछ उससे याद आया और फिर उसी दिन ये नस्म जो है ये जो थी वो जो है वो आमद होई इसकी और मैंने इसके पर एक नस्म लिखिया मेरी खौईश है कि आज स्पेशल सप्राइज मैं जो है वो मैं डॉक्टर आम नस्म पेश करती हूं मेरी नस्म का उन्वान है सेलफोन शैजान मैं बुड़ा हो गया हूं मैंने अपना उफक लपेट दिया है और आसमान तुम्हारे लिए खुला जोड़ दिया है शैजान मैं अब तनहा कहां मैं खुद को तुम होते दीख रहा हूं ये कैसा तलसम होश रुबासा है ये जहां कोई और है मिरी तिनहाई से परे एक और खल्वत है वहां आवाजें ऐसी हैं जैसे अमानते हों और चेहरे बारानक ऐसे हैं जैसे गुलू समन शाबाब और पाकीजा खिले हों श्राइजान मेरा ये जहां मेरा ये सकुने कल्ब ना दिर फरे भी है और ना कोई धुका है मेरे लिए मेरा सेलफ फोन एक मुकदस कुंज है जहां मैं अपने प्यारों से रोज मिलता हूँ जहां मैं अपने प्यारों से रोज मिलता हूँ तब्टर आमर शहजाद के लिए उनकी मसीहाई के लिए उनकी फोटो ग्राफरी के लिए हैं मैं तही दिल से उनकी शुकर गुजार हूँ कि आपकी तस्वीरें भी मसीहाई का रूप है और आप सदा ऐसे ही रहें बहुत शक्रें